गाइस आज मैं आपको दाल सही तरीके से कैसे बनाते हैं ना वो बताऊंगी, क्योंकि ये मैंने मेरी नानी से सीखा है, तो मैं आपके साथ वो शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पे ना मैंने आधी कटोरी मूंग दाल और आधी कटोरी तूर दाल ली है। आप चाहो तो सिर्फ मूंग दाल या तूर दाल भी ले सकते हो, लेकिन ना ये दोनों दाल ना मैं मिक्स करती हूँ ना तो मुझे इसका टेस्ट ना अच्छा लगता है। तो दोनों दाल को ना एक बाउल में डालो और अच्छे से ना मसल मसल के तीन से चार बार धो लो, क्योंकि उसमें ना केमिकल्स या पॉलिश की हुई होती है, तो अच्छे से धो लेंगे। और उसके बाद आधा ग्लास पानी डाल के भिगो के एक घंटे के लिए ना छोड़ दो। फिर एक घंटे के बाद आप देखोगे, हाथ में लेके तोड़ के देखो तो बड़ी आसानी से टूट रही है। इससे क्या होगा ना कि दाल अच्छे से पचेगी। फिर कुकर में डाल दो और एक बड़ा ग्लास पानी डाल दो और फ्लेम पे रख दो। जैसे ही ना दाल में उबाल आएगा ना तो ऊपर ना ऐसा झाग जैसा दिखेगा, तो वही है सब बीमारी की जड़। तो इसे ना हम चम्मच से ना निकाल लेंगे। जो वाइट झाग है ना वो है यूरिक एसिड, उससे ही हमें हाथ पैर या जॉइंट पेन में समस्या होती है। तो उसे निकाल लेंगे और उसके बाद नमक और हल्दी पाउडर और एक टमाटर डाल दो और दो से तीन विसल लगा लो। आप देख सकते हो कि इतना झाग निकला है। और अब जैसे ही दाल में तड़का लगाते हैं ना हम, वैसे ही हम दाल बनाएंगे। तो तेल या घी डाल दो, फिर राई, जीरा, हींग, हरी मिर्च, कड़ी पत्ता, अदरक, लहसुन डाल दो और ब्राउन होने तक पका लो। फिर दाल को डाल दो और आपको दाल कितनी गाढ़ी या पतली चाहिए उसके हिसाब से आप पानी डाल दो और उबाल आने दो। उसके बाद फिर धनिया पत्ती भी डाल दो। तो यार मैं हमेशा से ना ऐसे ही दाल बनाती हूँ, तो आप भी मेरी तरह से दाल बनाओ, खाओ, पियो और खुश रहो। और हाँ, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और सब्सक्राइब कर दो। बाय।